तुम का ओ? मैं कॉलिज के बाहर तुम कॉलिज क्यों आये हो? मैं नहीं बताओंगा ए बताओ तुम्हारे लिए आया हूँ अच्छा ज़रा कॉलिज कैंटीन में मिलो तब क्लास लोगी तुम्हारे ओके कौन है वो लड़की? कौन लड़की? जो चिप की हुए थी? अच्छा देख लिए बहुत खुबसूरत है तुमने नहीं देखाए क्या अच्टिंग कर रहे हो क्या लगती वो क्या लगति आ वो तुम्हारी भावी की बहन है भावी की बैन और रहती का है? मेरे ही भावी की बहन है, एक एक घर में रहती है, और तुम कहते हो कि देखा नहीं, क्या यार तुम भी, मुझे यकीन नहीं है क्या, मैं नहीं मान सकती, तो फिर खुला आकर चेक कर लो, मैंने उस बारे में बात की है, वो जमीन खरीदने को अगा, यहां तक चलिया आई, पुछ पर को देखकर उसे बहुत दुख पहुंचेगा तुम्हें तो उसकी फिलिंग्स की बड़ी चिंता हो रही है तुम दोनों के बीच कुछ चल तो नहीं रहा ना चलो पुलाओ से ओ भावी की बहन बाहर रहा है तो यह बात है तुम्हारी जाज़त के बिला उने कुछ नहीं कर सकत अब वो दीदी यह मुझसे पोछ रहा है कि यह उनलाइन चॉपिंग कैसे करते दीदी तुम बहन हो तुम हो तुम ही हो जीनी इतना पड़ा केम मतलब है इतने दिनों से जान बूच कर वेवकूव बना रही हो मैंने तो कितने सारे हिंट दिये थे तुम्हें ही समझ में नहीं आया मेरी दीदी की शादी में मैंने तुम्हें पहली बार देखा था तुम तो अपनी धोती भी नहीं संभाल पा रहे थे बस वही भोलापन देखकर मुझे तुमसे प्यार हो गया कैसी धोती है यह मैं तब से ही तुम्हारा पीछा कर रही हूं, और हर साल छुट्टियो में मैं तुमसे तुम्हारे घर मिलने आया करती थी, लेकिन तुमने तुम मुषे नोटेस ही नहीं किया, मतलब मैंने चार साल वेस्ट कर दिया। कोई बात नहीं, अभी भी चार महीने हैं, तो कवर कर ले, टाइम बेस्ट मत करो, हाँ टाइम बहुत कम है, अब भी बैक बीच में रखना है, बिल्कुल नहीं, वो अपनी भावी के लिए मरने मारने को भी तैयार है, उसे मारना असान नहीं जब तक मुन्ना वाँ है, एक बॉल पे रन ना लेने से मैच खत्म नहीं होत सुबू, सेंचुरी बनाने के लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ता है, लेकिन विकेट के लिए एक ही बॉल काफी है, परफेक्ट टाइम पे बॉल फेकना, जब वो उसके आस पास भी ना हो,